हालो और विलकम फ्रेंट्स आये देखते हैं कि जावा स्क्रिप्ट में हम डेट एंड टाइम शो कराने वाला कैलकुलीटर यानि कि वाच कैसे बना सकते हैं ठीक है तो यहां पर सबसे पहले हम डॉक टाइप लिखेंगे यहां लिखता हूं मैं और यहां पर फिर हम एस्टेम मैं लिख देता हूँ शो करेंट डेट एंड टाइम ठीक है एक लोज किया हमने इसके बद क्या करना है आपको यहां पर बटन बनाने है ठीक है कैसे बनेगा बटन वो भी मैं बचाता हूँ आपको बहुत ही इजी है असान है तरीका बटन टैग लगाया हमने ठीक है और बटन टाइप ठीक है यह बटन का टाइप कैसा होगा इस लिक्वल टो बटन यानि कि हम बटन ही बना रही है ठीक है यह लिख दिया हमने और इसमें इसके बाद on click effect देंगे on click ठीक है is equal to document.get element by id ठीक है इसको यहां से close किया demo ठीक है demo नाम दे दिया इसको close करिए dot inner html ठीक है html यह लिख दिया हमने और is equal to date ठीक है ठीक है और इसको close करने के बाद यहां पर यहां पर लिखता हूँ मैं click here to display date and time यह लिख दिया हमने और इतना लिखने के बाद हमें क्या करना है नीचे आना है और button tag को close कर देना है सबसे पहले तो यहां button को close किया हमने ठीक है और button को close करने के बाद हमें क्या करना है यहां पर paragraph id लेनी है ठीक है तो ले लेते हैं paragraph id ठीक है paragraph id is equal to demo कर देता हूँ demo बहुत छोटा सा code है और ध्यान से करिएगा हलागी एक बार पहले भी मैं यह code आपको बता चुका हूँ ठीक है इसको small में लिखते हैं यह सब capital हो गया है ठीक है यहां पर भी यह देखिए यह date जो है इसमें सिर्फ पहला लेटर capital रहेगा demo देने के बाद यह demo जो है हमने small देना है यह आप देखिए small दिया है यहां पर capital नहीं दे सकते हूं तो यहां small दे देता हूं demo और पस अब paragraph को close कर दिजिए यहां से paragraph ID का काम हो चुका paragraph को close किया हमने और paragraph को close करके HTML भी close कीजिए body close करके तो यहां body close कीजिए और देन है तो यह हमारा काम हो गया इसको save करिए यहां पर देखिए clock नाम से save हो चुका है double click करिएगा तो यह open हो जाएगा अब यहां पर जैसे ही click करेंगे तो यह current date and time show करेगा यहां पर देखिए 20 बच के 69 मिनट 49 second हो रहा है ठीक है तो यहां देखिए 20 बच के 69 मिनट नीचे भी हो रहा है आपको मैं दिखा देता हूं ठीक है अब जैसे ही time change होगा जैसे second भी यह बता रहा है यहां देखिए 39 second यह बता रहा है तो यहां पर हमको refresh करना होगा तो यह देखिए आप फिर यहां पर time देखेंगे तो यहां देखिए 39 second जो है अब वो change हो गया ठीक है अब यह 21 बच चुका है ठीक है आप देख सकते हैं इसमें 21 बच के 0 minute और 1 second हुआ अब फिर इसको यहां से हम करेंगे तो यह देखिए यहां पर जैसे click करता हूं यह second बढ़ता जाएगा ठीक है देख रहा है तो यह 17 second होगा तो इस तरीके से आप अगर डेट भी शो कर रहा है 17 मई 2020 तो यह हमने रियल टाइम वाच बना दिया एक तरह से ठीक है उमीद करता हूं यह वीडियो आपको समझ में आई होगी वीडियो पसंद आ है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं वीडियो को थेंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो